नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, टाटा स्टील रैपिड जो टूर्नामेंट चल रहा है मेंस, उसका दूसरा दिन था आज और दो दिन के बाद जो स्कोर है छः राउंड टोटल खेले गए हैं अभी तक। उसके बाद एमबीएल जो कि इस टूर्नामेंट के निर्विवाद तौर पे सबसे मजबूत खिलाड़ी हैं, साढ़े चार अंक बना करके पहले स्थान पे चल रहे हैं। राजा भाई रजबो भी कमाल का खेल देख रहे हैं, चार पॉइंट के साथ दूसरे स्थान पर है। उसके बाद तीन पॉइंट पर चार खिलाड़ी हैं, जिसमें भारत के जो है तीन खिलाड़ी हैं, Praggnanandhaa, विदित और गुकेश तीन पॉइंट पर खेल रहे हैं और ग्रिश्चुक जो है वो भी तीन पॉइंट पर हैं। अब्दुल सत्तारो, विंसेंट केमर और अर्जुन इरगासी ढाई पॉइंट पर हैं। अर्जुन के लिए टूर्नामेंट अभी तक पिछले बार के चैंपियन रहे हैं, बहुत खास नहीं गया है, देखते हैं आखिरी दिन कैसा करते हैं। और हरिकृष्णा पेंटाला जिन्होंने आज वापसी भी की, बट कल, क्योंकि कल उनके पास सिर्फ आधा अंक था, आज डेढ़ अंक बनाए उन्होंने। और तो ये ओवरऑल टोटल जो है सिचुएशन है, आ, हम देखते हैं। अब आज एक हम मैच देखने वाले हैं, ये मैच है बहुत ही इंटरेस्टिंग मैच हुआ विदित गुजराती और डी गुकेश के बीच। और आइए देखते हैं मुकाबला क्या कुछ हुआ। डी फोर से जो है यहाँ पर विदित ने खेल की शुरुआत करी और यहाँ पर गुकेश जो है वो ब्लैक पीसेस से खेल रहे थे। D four, knight F six, C four, E six और यहाँ पर knight F three, D five, knight C three, C six, एक ट्रायंगुलर सेटअप जो है जिसको हम कहते हैं वो ब्लैक से यहाँ पर गुकेश ने लिया। Solid, bishop G five, bishop E seven, E three, लगातार डेवलपमेंट किया, अपने लाइट कलर के बिशप को निकाला तो गुकेश ने कैसलिंग कर लिया, तो विदित ने क्वीन सी टू खेला यहाँ पर। और now knight B D seven, A three, यहाँ पर आइडिया समटाइम जो है आप क्वीन साइड से जो है बी फोर खेल करके जो है यहाँ पर स्पेस क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर एच सिक्स किया और गुकेश ने पूछा यहाँ पर सवाल कि क्या करेंगे आप उस ऊँट के साथ, तो ऊँट को पीछे खींचा बिशप एच फोर पर विदित ने, जिसमें नॉर्मली इस लाइन में किया जाता है। तो नाउ यहाँ पर गुकेश खेलते हैं नाइट ई एट और एक्चुअली में वो ऑफर करते हैं कि इस बिशप से आप मेरा बिशप एक्सचेंज कर लो, बट विदित यहाँ पर डिनाई कर देते हैं बिशप जी थ्री। यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि विश्व कप में भी विदित लगातार दूसरी बार क्वार्टर फाइनल पहुंचे और जो उनके गेम में खास अंतर दिख रहा था कि विदित गेम को प्रेस कर रहे थे और आक्रामक भी खेलने की कोशिश कर रहे थे, वो इस गेम में भी नज़र आता है। तो एक चीज़ जो बदली है विदित के गेम में और उसका रीज़न आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि कंपटीशन इंडियन टीम में बहुत बढ़ गया है, जो यंगस्टर्स हैं वो बड़ा अच्छा कर रहे हैं, बिना वो बहुत रिस्क लेके ज़बरदस्त मैच खेलते हैं। तो यहाँ पर विदित को भी जो है वो अपना जोन जो है वो और ओपन करना पड़ रहा है और दिख रहा है इसका फ़र्क उनके गेम में, और अनुभव उनके पास बहुत ज़्यादा है कंपेयर टू बाकी यंगस्टर्स। तो कहीं ना कहीं ये भारतीय शतरंज के लिए बहुत अच्छी बात है कि कंपटीशन बढ़ने से खेल में जो है और बदलाव जो है देखने के लिए भी मिल रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर बिशप जी थ्री किया डिनाई किया एक्सचेंज यहाँ पर विदित ने और अब यहाँ पर गुकेश खेलते हैं नाइट डी सिक्स। तो अब यहाँ पे Vidit C D five E D five खेलते हैं। यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है कि विदित के गेम में आप जाएंगे और खासतौर पे क्वीन पॉन एंड गेम में विदित एक चीज़ में बहुत अच्छे हैं, he knows really well to exchange, कब उनको एक्सचेंज करना है सेंटर पर पॉन के साथ, और उसका तालमेल उनका जो है हमने देखा है हमेशा बहुत अच्छा रहता है। अब यहाँ पर विदित ने अपना bishop D three finally develop कर लिया। तो गुकेश ने यहाँ पे नाइट एफ सिक्स खेला, कैसल किया यहाँ पर विदित ने। तो नाउ यहाँ पर बिशप ई सिक्स निकालते हैं। तो दोनों साइड से मोहरे जो है वो यहाँ तक बराबर गेम में आ चुके थे और गेम लगभग वही स्लाइट बेटर जो वाइट का पोजीशन है वही मेंटेन हो रहा था। अब यहाँ पर विदित खेलते हैं नाइट ई फाइव। ओके, गुकेश ने खेला क्वीन सी एट, यहाँ पर आइडिया लिया उन्होंने, और अब जरूरत पड़ने पर जो है जो एफ फाइव का स्क्वायर है बेसिकली यहाँ पर गुकेश के लिए बहुत ही यूजफुल है कि वो आगे चल के यहाँ पर एक्सचेंजेस जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं, क्योंकि ये जो बैटरी काफ़ी स्ट्रांग हो रही है इस डायगोनल में उसको न्यूट्रलाइज किया जा सकता है। तो अब चूंकि ये बिशप एफ फाइव का एक थ्रेट आ रहा था तो विदित यहाँ पर कंटिन्यूसली उन्होंने एफ थ्री बढ़िया चाल खेली। अब आप बिशप एफ फाइव आएंगे तो ई फोर आ रहा है, तो यहाँ पर सी फाइव करके डी फोर को वीक करने की कोशिश करी यहाँ पर गुकेश ने। तो क्वीन डी टू यहाँ पर हटना पड़ा क्योंकि उसी फाइल पे जो है क्वीन रखा हुआ है एक्सचेंजेस। तो ना इन्होंने किया यहाँ पर नाइट एच फाइव यहाँ पर गुकेश ने खेला और यहाँ पर विदित ने एक बार फिर से अपना बिशप जो है हटा लिया पीछे, क्योंकि नाइट को बिशप नहीं देना है। यहाँ पर एक्सचेंज हुआ सेंटर पर C D four, E D four, bishop G five खेलते हैं गुकेश। तो now bishop E three, bishop E three, queen E three और क्वीन डी एट, रुके ई वन, अपना आखिरी पीस जो अब तक गेम में नहीं खेल रहा था विदित उसको गेम में लेकर के आए। नाइट एफ सिक्स खेलते हैं यहाँ पर गुकेश वापस जाते हैं क्योंकि एच फाइव पे ज़्यादा यूज़फुल नहीं था वो। और अब यहाँ पर विदित खेलते हैं क्वीन एफ थ्री। अब यहाँ तक तो गेम मतलब रुकी एट खेला यहाँ पर गुकेश ने, और अब गेम का वो पार्ट शुरू होता है जहाँ पर विदित जो है गुकेश के ऊपर दबाव डालना शुरू करते हैं। यहाँ पर विदित खेलते हैं आक्रामक तरीके से जी फोर। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग था कि विदित जो है वो यहाँ पर आक्रमण करना जो है शुरू कर देते हैं। गुकेश इस बात से को ज़्यादा भाव नहीं देते आप कह सकते हो, और एक प्रकार से यहाँ पे रुक सी एट खेलते हैं। उन्होंने बोलते हैं कि ठीक है हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, आप करिए वहाँ से जो करना है। विदित बोलते हैं ठीक है कोई बात, हम तो करेंगे। एच फोर। अब यहाँ पर नाइट डी सेवन पीछे हटते हैं और एक प्रकार से गुकेश तैयारी करते हैं कि ज़रूरत पड़ने पर अब डिफेंस पे क्वीन को लाना पड़ सकता है और ये नाइट से ये जो नाइट है इसको भी एलिमिनेट करने की कोशिश कर सकते हैं। ओके, विदित अपना एक और पीस जो है वो किंग साइड लेकर के आते हैं नाइट ई टू से। अब ये क्लियर था कि चाहे वो नाइट जी थ्री के थ्रू आए चाहे वो नाइट एफ फोर के थ्रू आए, ये नाइट जो है अब किंग साइड परफॉर्म करने वाला है, पार्टिसिपेट करने वाला है। नाइट सी फोर आए यहाँ पर गुकेश। तो नाउ विदित यहाँ पर एक्सचेंज करते हैं knight D seven, bishop D seven, knight F four, bishop C six यहाँ पर लेकर के आते हैं गुकेश। बट कहीं ना कहीं गुकेश का ये जो बिशप था काम नहीं कर रहा था क्योंकि बैड बिशप है, आप देखिए कि सेम कलर का जो है यहाँ पर पॉन स्ट्रक्चर यहाँ पर था, तो चूंकि उसकी वजह से बिशप ज़्यादा काम नहीं कर रहा है। ओके, यहाँ पर विदित ने एक्सचेंज किया रुक ई एट, बिशप ई एट वापस जाते हैं यहाँ पर गुकेश और rook E one, queen D six यहाँ पर, so now knight G two, अब नाइट को ई थ्री से लाने की तैयारी थी, बिशप डी सेवन। तो गुकेश भी लगातार मोहरे तो इंप्रूव कर रहे थे। विदित ने यहाँ पे जी फाइव किया, H G five, G five and now यहाँ पर जी सिक्स किया यहाँ पर गुकेश ने। बट यहाँ पर विदित खेलते हैं पहले एफ फोर और जैसे किंग जी सेवन, मेरे ख्याल से किंग जी सेवन की जगह यहाँ पर शायद क्वीन बी सिक्स वगैरह भी था, तो इन्होंने किया king G seven and now Vidit खेलते हैं एफ फाइव। तो काफ़ी आक्रामक खेलने की कोशिश थी। जी एफ फाइव। गुकेश का एक बात बहुत अच्छी है, गुकेश कैलकुलेशन में बहुत अच्छे हैं और मोस्टली उनसे इस तरह गलतियाँ नहीं होती। जैसे ये पोजीशन आया जब यहाँ पर bishop F five queen F five exchange हुआ, ये करीब करीब इक्वल बाजी चल रही थी। आप देखिए कि दोनों के राजा ही जो थे वो वीक थे, एक एक नाइट है, रुक क्वीन है, तो ज़रूर ये जो पॉन जी सिक्स पर है इसकी वजह से एक इनिशिएटिव हल्का सा वाइट को दिखता है, but it was almost equal. यहाँ पर गुकेश ने रुक एच एट लाए और ये जो बैटरी को जो है यहाँ पर कनेक्ट करने की कोशिश करी। यहाँ पर रुक खेल दिया इन्होंने ई टू। अब यहाँ पर एक्चुअली में ना ये सब कुछ काम कर नहीं रहा है, ये चेक वेक देना जो है किंग एफ वन चला जाएगा, आप अगर एक और चेक भी देंगे तो किंग एफ टू आ जाएगा, बल्कि इवन वाइट यहाँ पे बेटर हो जाएगा बिकॉज अब आप चेक जो है वो दे नहीं पा रहे हो और ऐसे में यहाँ पर ये क्वीन एक्टिवेट हो रहा है, तो इसीलिए वो पोजीशन काम वो कर नहीं रहा था। तो इन्होंने खेला यहाँ पर क्वीन बी सिक्स और डी फोर पर अटैक किया, बट बदले में एक्चुअली में ये जो पोजीशन था यहाँ पे वो क्वीन जी सिक्स भी खेल सकते थे गुकेश, एक्सचेंज करके। अगर मान लीजिए यहाँ पे एक्सचेंज करके गेम हो तो ये लगभग बराबर का गेम है, बट यहाँ पर गुकेश ने क्वीन बी सिक्स खेला और विदित ने यहाँ पे क्वीन इंटू डी फाइव मार दिया, बट क्वीन सी सेवन आया। अब जो एच टू आ रहा है वो थोड़ा सा डेंजरस है, अगेन क्वीन एफ फाइव आ गए। अब यहाँ पे ना क्वीन एच टू करके ड्रॉ किया जा सकता है, queen H two, king F one और यहाँ पे आप वापस चले जाइए क्वीन डी सिक्स, ये पोजीशन लगभग बराबर बराबर है। तो खैर क्वीन डी सिक्स, तो नाउ विदित ने किया D five, queen C five check. यहाँ पर you know ये ये शायद वो मोमेंट था जहाँ पे क्वीन ई सेवन मूव खेलना था वापस विद द, यहाँ पर आप बस मेंटेन करिए खुद को और कोई मौका मत दीजिए। जब इन्होंने नाइट डी सिक्स पीछे खींचा तो यहाँ पर क्वीन ई फाइव चेक आ गया, किंग गया जी एट पे और विदित ने यहाँ पे बी फोर खेला। यहाँ पे भी विदित के पास था कि वो नाइट को और इम्प्रूव करके knight E three, knight F five, knight G four, knight F six, knight H six की तरफ ला सकते थे, ये यहीं पे विनिंग पोजीशन आ सकते थे। विदित ने बी फोर किया, सो रुक चेक आया, रुक एफ वन और यहाँ पे रुक एच वन गुड मूव आया गुकेश की तरफ से और ये एक्सचेंज हो गया, किंग एच टू चला गया और नाइट यहाँ पर सी फोर लेकर के आए गुकेश। तो नाउ क्वीन से check, king H seven, queen E four check. यहाँ तक सब देखिए सपोर्ट पर था तो कोई ऐसा प्रॉब्लम हो नहीं रहा था। अभी भी पोजीशन जो वाइट को स्लाइड बेटर जरूर थी बिकॉज बट ये किंग वीक था तो ऐसा नहीं था कि कोई विनिंग था, ये मोस्टली ड्रॉ के आसपास ही था। अब यहाँ पर जी सिक्स खेलते हैं विदित और गुकेश के पास भी यहाँ पर 35 सेकंड बचे हुए थे और यहाँ पर गुकेश से गलती हो गई, गुकेश ने एक्सेप्ट कर लिया।
ये एक्सेप्ट अगर वो नहीं करते और इसकी जगह वो बी फाइव खेलते गुकेश, तो ये मैच जो है ना वो विन करना आसान नहीं है यहाँ पे, ख़ासतौर पे किंग की पोजीशन की वजह से। और अगर कुछ है बाद में अल्टीमेटली मारते भी हैं तो पोजीशन ठीक रहेगी, ये ड्रॉ ही रहेगी लगभग लगभग। बट उन्होंने जी सिक्स जैसे ही मारा तो यहाँ पर गुड मूव आ गया डी सिक्स। अभी प्रॉब्लम यह है कि आप देख सकते हो कि आप ये मार नहीं सकते हो, यहाँ पर आप मारोगे तो क्वीन जी सिक्स चेक के बाद नाइट जो है वो मर जाएगा। तो एक्चुअली वो पॉन जो है वो सडनली बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो गया। आप जैसे इसी पोजीशन में अगर आप सोचो कि जैसे कि मैंने आपको बोला था कि बी फाइव खेलें आप और यहाँ पे आप डी सिक्स वगैरह करोगे तो नाइट इंटू डी सिक्स से सीधा वो पॉन मर रहा है। तो एक्चुअली वो एफ जी सिक्स की वजह से वो पॉन मरना बंद हो गया और वो पॉन बढ़ गया आगे। और उसके बाद जो है विदित का पोजीशन बहुत ही विन था क्योंकि ये पॉन आगे बढ़ गया इतना, उसको मारना पड़ा तो पीस चला गया। एंड इसके बाद तो खैर मैटर ऑफ टेक्निक था, विदित ने धीरे धीरे जो है पोजीशन में आ, एक एक जो रूल कहता है कि चाहे वो क्वीन, खासतौर पे क्वीन Endgame में आप अपने पीसेस को क्वीन से सपोर्ट पर रखिए और किंग को धीरे धीरे इंप्रूव करते जाइए, और वही विदित ने यहाँ पे अप्लाई किया और अल्टीमेटली इस पोजीशन में यहाँ पे रिज़ाइन कर दिया क्योंकि अभी खेलें तो खेलें क्या, क्योंकि चेक नहीं दे पा रहे हैं। आप देखिए इस किंग को कहीं से भी चेक नहीं आ रहा और आप मान लीजिए कि कोई और मूव खेलें यहाँ पर, खैर यहाँ पे तो खैर वाइट का मूव था, तो वाइट यहाँ पर अगर मान लीजिए ए फाइव खेल दे तो उसके बाद ये चेकमेट के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, क्योंकि आप क्वीन को कहाँ पर भी रखेंगे, मान लीजिए क्वीन को आपने यहाँ पर कहीं रखा मान लीजिए तो नाइट सी फाइव एक मूव में जो है वो चेकमेट हो रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे किंग को हटाना पड़ता। और जैसे ही आप किंग को लेकर के आते तो इवन क्वीन यहाँ से भी चेक में भी ये विनिंग है, और इवन एक इस तरह से किंग को और इम्प्रूव करके भी लाया जा सकता है, बाद में डी फाइव जो है वो मर जाएगा, ये भी विनिंग पोजीशन था। तो यहाँ पर गुकेश ने जो है वो हार स्वीकार कर ली। यहाँ पर क्वीन एफ सेवन के, यहाँ मेरे ख्याल से यहीं पर ए फाइव के पहले यहाँ पे खेल खेल खत्म हो गया, यहाँ पे क्वीन डी सेवन रख के यहाँ पर गुकेश ने हार स्वीकार कर ली। तो ये बढ़िया जीत यहाँ पर विदित गुजराती की, और मेरे ख्याल से जो मैच जो है वो काफ़ी अच्छा था, पर यहाँ पर अगर हम बात करें तो विदित ने जिस तरह से जी फोर पे एक स्ट्राइक लिया था वो एक देखने वाली बात थी कि किस तरह से उन्होंने जो है आक्रमण किया था पोजीशन में जी फोर एच फोर करके, वो इंटरेस्टिंग पार्ट था। दूसरा इंटरेस्टिंग पार्ट आता है जब उन्होंने ये एफ फाइव ब्रेक दिया, इसका स्लाइट बेटर पोजीशन थी बट डिफेंस बहुत अच्छा किया। और तीसरा तो जो मेरे ख्याल से वहाँ तक पोजीशन इक्वली है, बट जहाँ पे ये ब्लंडर हुआ है जी सिक्स जो एक्सेप्ट किया है, ये एक्सेप्ट करना, ये मेन गेम का निर्णायक पल था पल था। और इसके बाद गेम जो है वो बिल्कुल विदित के फेवर में चला गया और विदित ने बहुत ही बढ़िया जो है Endgame में गेम को फिनिश किया। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए chess base India, chess base India के लिए मैं niklesh Jain, जय हिंद दोस्तों।